प्रशांत जी, आप भी बिहार से, हम भी बिहार से। <laughs> बड़े बुजुर्ग कहते रहे कि ठेस लगने से बुद्धि बढ़ती है, उसी से जुड़ा हुआ सवाल है। 2017 में आपने Congress के साथ हाथ जलाया, यूपी का चुनाव था, दो लड़के लेके आए थे। 2021 में पिछले साल भी Congress में आते आते आप रह गए, इस साल भी आप जाते जाते रह गए। ऐसा क्या है Congress से मोह कि आपको छूट ही नहीं रहा है?
<laughs> देखिए, Congress में आने जाने की बात नहीं है, ये Congress का बड़प्पन है या Congress के लीडरशिप का बड़प्पन है कि मेरे जैसे साधारण व्यक्ति को, बिहार से आए हुए, कोई मेरी राजनीतिक पृष्ठभूमि नहीं है, मुझे बुलाकर अगर मेरे से कोई बात कर रहा है तो मैं उसको ना तो नहीं कह सकता हूँ।
इतने सीधे भी नहीं है आप जो आप कह रहे हैं।
उन्होंने मुझे बुलाया, उन्होंने मुझे बुलाया या समझिए मैं उनके घर गया, मैंने बताया कि भाई अगर Congress पार्टी को बेहतर, बेहतरी, बेहतर करना है तो मेरी समझ से ये बातें करनी चाहिए। ये उनका बड़प्पन ही है कि उन्होंने सुना, उनको कोई मजबूरी तो है नहीं मेरी बात सुनने के लिए। उन्होंने मेरी बात सुनी, सुनने के बाद उन्होंने ऐसा मुझे जो लगा और मुझे जो बताया गया कि हम लोग की इस पर सहमति है, जो Congress की आज स्थिति है और आगे के रास्ते जिस पर चलकर थोड़ा इस स्थिति को बेहतर बनाया जा सकता है, उस पर जो मेरी सोच, मेरी समझ थी, मैंने उनसे साझा किया। उनकी टॉप लीडरशिप आप लोग के सामने, मीडिया के लिटरली सामने ही सारी बात हुई है, उनको उसमें सहमति दिखी, उनमें उसमें कुछ मेरिट दिखा होगा। उसके बाद बात ये थी कि भाई आप इसको इम्प्लीमेंट कैसे करेंगे। उनकी एक परिकल्पना है ईएजी की कि एक ग्रुप बनाया जाए, उस ग्रुप में चार पांच लोग रहें जिनकी ये जिम्मेवारी है हो कि जो ये ब्लूप्रिंट है उसको एग्जीक्यूट कराया जाए। उसमें भी मेरी पूरी सहमति थी, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। सिर्फ और सिर्फ जो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन रहा वो इस बात को लेकर रहा कि जो आप ग्रुप बना रहे हैं उसकी कोई कॉन्स्टिट्यूशनल सैंक्टिटी है या नहीं। और ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए कि Congress बहुत पुरानी पार्टी है, बड़ी पार्टी है, उसमें सारे कामों को करने के लिए पहले से कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक, उनके कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक व्यवस्थाएं बनाई गई हैं। अगर आप कोई एक्स्ट्रा बॉडी बना देंगे और वो बॉडी आप एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से बना रहे हैं, तो जब वो बॉडी काम करना शुरू करेगी तो मेरी समझ ऐसी थी कि उससे आपस में विरोधाभास होने लगेगा।
आपके इतने बड़े जवाब का एक मतलब समझ में आया कि आप महासचिव संगठन का पद चाहते थे Congress पार्टी से, जो नहीं दिया सोनिया गांधी ने।
बिल्कुल नहीं, मैंने आपको, मैंने ऐसा कभी कहा ही नहीं।
अभी तो कहा आपने।
मैंने अभी मैंने क्या कहा
अभी आपने कहा।
अरे आप इधर से कान नहीं पकड़ते, इधर से पकड़ते हैं। अब अभी
आपको? मैंने एग्जाम्पल दिया, मैं उसका कम्युनिकेशन का एग्जाम्पल दे देता हूं, फिर आपको यह कि आप महासचिव कम्युनिकेशन बनना चाहते थे। मैं आपको ये बता रहा हूं कि अभी के Congress के संविधान के मुताबिक सारे कार्यों को करने के लिए, चाहे कम्युनिकेशन हो, संगठन हो, इलेक्शन हो, सबकी व्यवस्था बनी हुई है। आप पैरेलल में एक ग्रुप बना रहे हैं।
आप क्या चाहते थे, साफ साफ बताइए ना।
मैं ये चाहता था कि ईएजी की कॉन्स्टिट्यूशनल सैंक्टिटी होनी चाहिए।
आपको क्या, वो क्यों नहीं करने को तैयार हुए?
अब वो उनसे पूछिए।
आपको उनको किस बात का खौफ था कि आप आप पार्टी पे आप पार्टी पे हावी हो जाएंगे, कब्जा कर लेंगे?
अब अब मुझे नहीं पता। अब भाई ये आप ये मैं किसी के मन में तो घुस नहीं सकता हूं। मैं आपको ये बता रहा हूं कि मेरा डिफरेंस ऑफ ओपिनियन इस दौर के Congress के साथ बातचीत में सिर्फ और सिर्फ इस बात को लेकर था कि ईएजी जो बॉडी है जिसको इतने बड़े काम को करने की जिम्मेवारी दी जा रही है, in absence of a constitutional sanctity behind it, ये काम को हम इफेक्टिवली कर नहीं पाएंगे, बस इतनी बात है।
आप उनके पास ऑफर लेके गए, उन्होंने आपका ऑफर नहीं माना, आपस में चीज़ें फाइनल नहीं हो पाई, आप इसके बाद पैदल हो गए, तो आपने कहा मैं पदयात्रा निकालता हूँ।
कोई बात नहीं है, आप मान सकते हैं ऐसा। भाई हम देखिए, Prashant Kishor इतने बड़े व्यक्ति नहीं हैं कि मैं Congress को जाऊं और ये कहूं कि आपको ये बात माननी पड़ेगी।
आप पदयात्रा निकालेंगे।
Congress क्या, मैं किसी को नहीं कह सकता हूं भाई, मैं इस देश में एक सरपंच भी नहीं हूं।
सरपंच नहीं है पर आप बड़े बड़े पंच बनाते हैं।
नहीं, ऐसा ऐसा ये ये ऐसा ये अरे ये ऐसा भ्रम, आप मुझे एक इंटरव्यू, आप मुझे आप मुझे एक वाकया बता दीजिए जहां मैंने ये कहा हो कि मैंने किसी को बनाया है।
2014 में मोदी जी, 15 में Nitish Kumar, अमरिंदर सिंह, ममता बनर्जी, कितने नाम लूं मैं?
संभव ही नहीं, कोई व्यक्ति नहीं।
नहीं, नहीं, यही तो मैंने कहा आपकी हम्बलनेस ही आपकी यूएसपी है।
ये हम्बलनेस नहीं है, ये सच्चाई है। देखिए देखिए,
नहीं नहीं, ये भी रणनीति का हिस्सा है इनकी मासूमियत वाली बात।
अरे भाई आप ऐसा समझिए, मासूमियत और हम्बलनेस की बात नहीं है। अगर मिट्टी न हो, अगर चाक न हो, तो आप जितने बड़े कलाकार हो, जितने बड़े हुनरमंद हो, आप घड़ा बना सकते हैं क्या? जब जब अगर पार्टी न हो, लीडर न हो, जनता का समर्थन न हो, तो एक Prashant Kishor या सौ Prashant Kishor क्या कर सकते हैं?
चाक तो चाहिए।
ABP News आपको रखे आगे।